हेलो डियर स्टूडेंट्स वेलकम टू सिविस्टर तो अब हम स्टार्ट करने जा रहे हमारे सेकेंड येर में थर्ड सेमिस्टर का सब्जेक्ट इस दब बिल्डिंग प्लानिंग एड आर्किटेक्ट्चर ठीक है ये सब्जेक्ट बहुती ज्यादा इंपोर्टेंट है क्यो है इंपोर्टेंट मैं आपको थोड़ा सा समझाने की कोशिश करता हूँ हमारे सिविल इंजिनेरिंग में क्या होता है कि प्लानिंग का सिर्फ यह हमारे पूरी सिविल इंजिनेरिंग में सिर्फ यही सब्जेक्ट है बिल्डिंग की प्लानिंग से रिलेटेड और क्या होत करता है कि planning का सारा काम कुन करता है architecture करता है लेकिन चुकि society में क्या image बनी हुई है कि हम जो civil engineer है वही क्या करता है building की planning भी वही करता है और अगर इंडिया में अगर देखा जाए तो जो building की planning रेता है वो civil engineer भी करता है civil engineer भी करता है असली काम किसका है architecture का है civil engineer का काम क्या है civil engineer का काम है जो भी उसने आर्खिटेक्चर ने प्लानिंग करी वी है बिल्डिंग का उसको डिजाइन करना उसमें रिंफोर्स्मेंट कितना आएगा कॉलम कितने आएंगे ये सारी चीजे किसका काम है ये है सिविल इंजिनियर का काम लेकिन जो जनरल सोसाइटी में क्या इमेज बनी वी है हमारी सोसाइटी में कि जो सिविल इंजिनियर है वही प्लानिंग भी करते हैं इसलिए हमको प्लानिंग बिल्डिंग की आना बहुत ही जरूरी है बिल्डिंग की प्लानिंग आना बहुत ही लेकिन मैं पढ़ा किसके ला रहा हूँ मैं सेमिस्टर एक्जाम के लिए पढ़ा रहा हूँ और ये सारी उनिवर्सिटी जो भी इंडिया में उसके लिए अप्लिकेबल है अब मुझे कुछ इस्टुडेंट्स ने मुझे आके बोला कि सर आप जो सिलेबस यूज़ करते हैं तो सारा सब कुछ कवर हो जाता है लेकिन हम जो दूसरी उनिवर्सिटी के हैं उनमे क्या रहता है सर कोई कोई से एक आदा टोपिक क्या रहता है वो छूड़ जाता है वो आप कवर नहीं करते हैं तो मैंने उन इस्टुडेंट्स को बोला कि अगर आप मुझे बताएंगे क सर हमारी university ये है उसमें ये topic important है जो कि आपने cover नहीं किया है तो मैं वो topic भी cover अलग से कर दूँगा उसका वीडियो मैं आपको अलग से provide कर दूँगा university wise जो भी अगर एक आदा topic छुट जाएगा बागी पुरा का पुरा syllabus क्या है सारी universities का लगबग लगबग सेम ही है ठीक है तो फिर हम स्टार्ट करेंगे next lecture से हमारी building planning and architecture तो मिलते हैं फिर next lecture में